हेलो फ्रेंड्स, आइए आपके सामने बात करेंगे आज Nitta gelatin इंडिया लिमिटेड के स्टॉक की, जिसका BSE code 506532 है। आज इस स्टॉक में that is Nitta gelatine के स्टॉक में बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। 6.47 परसेंट की रैली के साथ ये स्टॉक 695 के लेवल पे trade करता दिखाई दे रहा है। तो एक बहुत ही ब्यूलिश मोमेंटम देखने को मिल रहा है। आइए इस स्टॉक का डिटेल एनालिसिस कर लेते हैं, valuations, फंडामेंटल देख लेते हैं, देख लेते हैं कि क्या अब इस स्टॉक में सही मौका है निवेश करने के लिए। तो सबसे पहले नए आए हो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक भी कर दें, क्योंकि इस चैनल में हम आपको डिटेल एनालिसिस करने के बाद ही निवेश की राय देते हैं। तो दोस्तों दोस्तों बात करते हैं Nitta gelatin के स्टॉक की परफॉर्मेंस का। लास्ट फाइव डेज में देखो 20.76 परसेंट की रैली इस स्टॉक में देखने को मिल गई है। बहुत ही बड़ा बुलिश मोमेंटम है और वन मंथ में देखो इस स्टॉक में 12.93 परसेंट की रैली देखने को मिल रही है और 580 के अराउंड इसका एक बहुत ही बड़ा सपोर्ट जोन है। यहाँ पे देखो इस स्टॉक ने इसी लेवल के अराउंड सपोर्ट बना के आजकल ब्यूलिश रिवर्सल शो कर दिया है, ब्यूलिश मोमेंटम शो कर दिया है, जो कि अभी तक भी चल रहा है। तो एक 580 का लेवल बड़ा सपोर्ट जोन है, जिस लेवल पे आपको आने वाले दिनों में जरूर फोकस रखने की जरूरत है। सिक्स मंथ का डाटा देख लो, सिक्स मंथ में 98 परसेंट के मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को मिल चुके हैं। जबकि वन ईयर में देखें तो वन ईयर में 136 परसेंट के रिटर्न्स है। एक बात तो क्लियर है, जैसे जैसे आप लॉन्ग टर्म के लिए एक इस स्टॉक को होल्ड करते जा रहे हो, वैसे वैसे आपके रिटर्न्स भी बढ़ते जा रहे हैं। बहुत ही कंसिस्टेंट परफॉर्मर निकल कर आ रहा है। फाइव इयर्स में और भी बढ़िया रिटर्न्स है, 200 परसेंट के रिटर्न्स, मतलब कि इस स्टॉक ने फाइव इयर्स में आपका पैसा थ्री टाइम से ज़्यादा ग्रो कर दिया है। मैक्सिमम देखें तो और बढ़िया रिटर्न्स है, 409 परसेंट के रिटर्न्स देखने को मिले हुए हैं। तो दोस्तों एक फंडामेंटल इसके चेक करेंगे, फंडामेंटल्स क्या कह रहे हैं इसकी, क्योंकि कंपनी एक ब्यूलिश मोमेंटम शो करती दिखाई दे रही है। और इसके लेटेस्ट क्वार्टरली नंबर्स भी हम डिटेल में चेक करेंगे कि लेटेस्ट क्वार्टरली नंबर्स इसके कैसे आए हुए हैं। तो दोस्तों कंपनी एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी है, एक छोटी जो है वो कंपनी है। मार्केट कैप इसका 593 करोड़ के अराउंड निकल कर आ रहा है। It primarily manufactures and sells the osseous gelatin and the collagen peptide. तो एक केमिकल सेक्टर की कंपनी है, स्पेशलिटी आप कह सकते हो केमिकल सेक्टर की कंपनी है। तो आइए इसके फंडामेंटल्स डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, इसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट भी एक बार देख लेते हैं। सितंबर क्वार्टर में कंपनी के नंबर बहुत ही शानदार रहे हैं। यहाँ पे देखो कंपनी के रेवेन्यू में इनकम में और नेट प्रॉफिट मार्जिन, सारे ही पैरामीटर्स इंप्रूवमेंट शो कर रहे हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो सितंबर क्वार्टर के नंबर शानदार रहने के बाद इस स्टॉक में कंटिन्यूसली रैली जो है वो बनी हुई है। तो लोग इसमें बाइंग भी कर रहे हैं, लोग इसमें हैवी बाइंग कर रहे हैं, इसको अकमुलेट कर रहे हैं, क्योंकि फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, एक कंसिस्टेंट परफॉर्मर है। कभी भी इस स्टॉक ने वेल्थ को डिस्ट्रॉय नहीं किया है, स्लोली स्टेडिली इस स्टॉक में ग्रोथ ही देखने को मिली हुई है। मार्केट कैप इसका 600 करोड़ को अब क्रॉस हो चुका है। दोस्तों इसकी valuations देख लेते हैं, valuations भी सही हो चुकी हैं आजकल। पीई रेशो देख लो 13.99 के राउंड, नियरली 14 के राउंड चल रही है। प्राइस टू बुक रेशो 2.90 के राउंड है, जबकि आरओई परसेंटेज 20.72 की है। तो fundamentals are looking very very strong, EPS भी बहुत ही ज़्यादा है, मतलब आरओई परसेंटेज हाई है, जबकि price to book ratio and price to earning ratio वो लो है। तो this is a stock with low price to earning ratio, lower valuations and strong fundamentals. तो यही कारण है क्योंकि दोस्तों stock market में हर कोई इस तरह के स्टॉक को ढूंढ-, ढूंढते रहता है। जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या करते हैं, अच्छे स्टॉक को लोअर valuations पे अकमुलेट करने की कोशिश करते हैं। तो ये स्टॉक एक उसी तरह का स्टॉक है, इसीलिए इस स्टॉक में हर कोई जो है वो, अ, बाइंग कर रहा है, क्योंकि कंपनी स्पेशलिटी केमिकल सेक्टर में काम करती है, डिफरेंट टाइप के जेलेटिन प्रोडक्ट्स बनाती है और आज इस स्टॉक में हैवी बाइंग देखने को मिल रही है। और अब इस कंपनी के जो रिजल्ट्स हैं दिसंबर क्वार्टर के वो हमारे पास आ चुके हैं। आइए ट्राई करते हैं, यदि इस कंपनी के जो नंबर्स हैं वो हमारे पास, अ, खुल जाते हैं तो हम ज़रूर आपके साथ जो है वो शेयर करेंगे। दोस्तों क्या होता है, कोई भी स्टॉक कभी भी एक डायरेक्शन में नहीं चलता है। आपको क्या करना होता है, अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स को पेशेंस के साथ होल्ड करना पड़ता है। तो पैसा बाय डिफॉल्ट बनता रहेगा, उसकी दिक्कत मत करो, पैसा बनता रहेगा, हाँ उसको होल्ड करना सीखो। आज यदि stock market गिर रही है तो उससे आपको फियर में आने की जरूरत नहीं है। तो आइए Nitta gelatin के पहले नंबर्स देख लेते हैं। दिसंबर क्वार्टर में इस कंपनी की पहले टोटल इनकम देख लो। टोटल इनकम वाज 11,961, ये रुपीस लाख में है, और सितंबर में इट वाज 12,990। यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे थोड़ी रिडक्शन हो रही है, जबकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इस कंपनी की इनकम में इजाफा ही देखने को मिला है। तो ये तो हो गया टोटल इनकम। लेकिन बात करेंगे नेट प्रॉफिट की, क्योंकि एक्सपेंडिचर भी कुछ कंपनी पे करती है इस नेट प्रॉफिट से, उसके बाद कंपनी को टैक्स देना पड़ता है, टैक्स के बाद कंपनी के पास क्या बचता है, that is the net profit. तो हम करेंगे इसके नेट प्रॉफिट को चेक करेंगे। जो लेटेस्ट क्वार्टर आया है दैट इज क्वार्टर थ्री, इसमें इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है 2074 लैक्स को भी क्रॉस कर गया है, जबकि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में इसका जो प्रॉफिट था 950 लाख था।
और सितंबर क्वार्टर में भी इसका जो प्रॉफिट था 1573 होता है, मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी इसका प्रॉफिट बढ़ गया है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी प्रॉफिट बढ़ गया है। तो यही इंडिकेशन होती है दोस्तों फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक की, उसके नंबर्स भी कंटिन्यूसली बढ़ते रहते हैं और स्टॉक प्राइस तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी। जब कंपनी अच्छा डाटा देगी तो हर कोई उसमें बाइंग करेगा। तो बात करते हैं नेक्स्ट नाइन मंथ्स की। नाइन मंथ्स का प्रॉफिट देख लो, वो भी बढ़ गया है, डबल से भी ज़्यादा हो गया है, 2519 से बढ़ के 5891 हो गया है। तो क्लियरली आप कह सकते हो एक आउटस्टैंडिंग नंबर इस कंपनी के देखने को मिल रहे हैं। एक होते हैं दोस्तों सो सो नंबर्स, मतलब ना ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुई ना ज़्यादा नेगेटिव ट्रेंड हुआ। एक होते हैं नेगेटिव नंबर्स और एक होते हैं गुड नंबर्स, फिर वेरी गुड आते हैं। तो ये कंपनी को हम आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस का खिताब देंगे। कंपनी के जो नंबर्स है आउटस्टैंडिंग आए हैं। आने वाले दिनों में एक स्टॉक अपनी रैली जो है वो कंटिन्यू करता रहेगा। ये स्टॉक अपने इन्वेस्टर्स को शानदार रिटर्न्स बना के देता रहेगा because fundamentals are very very strong. आज इसकी डिलीवरी देख लो तो 70% के राउंड इस स्टॉक में डिलीवरी देखने को मिल रही है। और शेयर होल्डिंग देख लो, प्रमोटर ने भी इस कंपनी में अच्छा जो है स्टेक बनाया हुआ है और कोई भी चेंज देखने को नहीं मिली हुई है। 74% से भी ज़्यादा जो है वो प्रमोटर का स्टेक है। एक अच्छी कंपनी है, अकमुलेशन के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छा स्टॉक जो है वो निकल कर आ रहा है। तो जो हमने आपको लेवल्स बताए हैं उन पे जरूर फोकस रखें। यदि ये स्टॉक उन लेवल्स के अराउंड 580 से लेके फाइव सिक्स हंड्रेड के बीच में आपको फिर मिलता है तो ये एक अच्छा मौका होगा इस स्टॉक में एंट्री बनाने का। तो कोई भी डिप मिलता है इसको खरीदते रहें, लॉन्ग टर्म के लिए इस स्टॉक में बने रहें। Thanks again.